Wow, SSC CGL 2023 का रिजल्ट कल रात को आ गया है। आज सुबह को मैंने एक वीडियो किया था लेकिन उसका साउंड को लेके थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ है, तो आज रात को ही वीडियो कर रहा हूँ। थोड़ा सा लाइटिंग का थोड़ा अगर इशू भी रह जाए, it's not very important right now, क्योंकि बहुत सारे ग्रेव इश्यूज भी आए हुए हैं, बहुत सारे सेलिब्रेटरी इश्यूज भी आए हुए हैं रिगार्डिंग द Final Result. आज इस वीडियो में Final Result का जो एनालिसिस है, मुझे मेरे मुंह से सिर्फ एक ही आवाज़ निकल रहा है, wow after the result. Merits demerit सब कुछ लेके एक थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे एंड लास्ट में ये भी बताएंगे कि ज्वाइनिंग प्रोसेस कब तक लगेगा। और बहुत सारे लोगों का नाम लिस्ट में नहीं है, जिन लोगों का मार्क्स 320, 315, 318 ये सब रेंज में था, तो उन लोगों का क्या होने वाला, क्या होने का चांसेस है और सोल्यूशंस क्या है, क्योंकि बहुत सारे लोग बहुत परेशान हैं कि उन लोगों का मार्क्स वार्क्स सब ठीक था फिर भी क्यों नहीं मिल रहा है। तो सब कुछ लेके इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो अगर cgl 2023 दिए हुए पहली बार इस चैनल देख रहे हो, हाई, मेरा नाम है Pratay Ganguly. I gave CGL 2 times. I got, I cracked CGL 2 times. The first time I got TSCBIC Mumbai Customs, I worked there for 2 years. Then I got CGL accountant. I went, come back, came back to my home state, Kolkata. My marks and credentials are in the I button और सारे मैं बता दूंगा धीरे धीरे। बट फर्स्ट ऑफ ऑल जो देख लेंगे यहाँ पे MEA, ITI, GST, Executive Assistant, TSCBIC, ASOCSS और एटॉमिक एनर्जी UDC 2400 grade पे। तो ये सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट पोस्ट था इस साल। मैं CGA को नहीं लिया हूँ क्योंकि CGA का मुझे उतना अच्छा नहीं लगता है CGA accountant, क्योंकि उसका रैंडम पोस्टिंग होता है। बट फिर भी CGA का बहुत सारे सीट्स था, तो I hope कि बहुत सारे लोगों को CGA में मिला हुआ है। बट इस पोस्ट को लेकर थोड़ा सा बात करते हैं। MEA the most desired post of every candidate of CGL, 331 for UR, 311 for SC, 307 for ST, 329 for OBC, 327 for EWS। इसका कोई पोस्टिंग वोस्टिंग रिलेटेड कुछ इशू नहीं रहता है, सब दिल्ली एंड डिप्लोमेटिक पासपोर्ट, फिर इनका लाइफस्टाइल ही डिफरेंट हो जाता है। तो जिन लोगों को ये मिला है, MEA मिला है, wonderful, congratulations to all of you. भयंकर मार्क्स आप वो लोग लेके आए हो। बट लास्ट ईयर हम लोग देखे थे कि नॉर्मलाइजेशन की वजह से cgl 22 में और भी भयंकर ज़्यादा चला गया था मार्क्स। इस साल I must say cut offs have been in a limited stages, but दो तीन क्वेश्चन का रिजल्ट का जो डिफरेंस आया हुआ है वो Final Result में देखने को मिल रहा है, क्योंकि बहुत सारे लोगों का answer key में 320 के आसपास आ रहा था, दो क्वेश्चन गलत था उन लोगों के लिए करीबन 10-12 मार्क्स कम हो गया है, 307, 308 तक आ गया है। और बहुत सारे लोग जो 308, 307 तक था उन लोगों को बहुत मार्क्स कम होके नील हो गया है, 300 हो गया है, तो उन लोगों को जॉब नहीं मिला है। तो maximum cut off for this year is 331। Congratulation जिन लोगों को भी एमईए मिला है। Minimum cut off is atomic energy 302 for UR. For OBC minimum cut off ST के लिए 276 गया हुआ है TSEBIC। OBC के लिए मिनिमम कट ऑफ गया हुआ है TSEBIC। EWS के लिए मिनिमम कट ऑफ गया हुआ है TSEBIC, लेकिन यूआर के लिए मिनिमम कट ऑफ गया है 302 एटॉमिक एनर्जी यूडीसी, और मैक्सिमम कट ऑफ गया हुआ है 331। मैक्सिमम कट ऑफ करीबन सबका एक ही है, 329, 327 ये मैक्सिमम ही है, इससे ज़्यादा किसी में कट ऑफ गया नहीं हुआ है। तो ये है लिमिट, मतलब क्या देखें हम, यूआर के लिए 302 से 331 तक नौकरी मिला है। नाउ आईटीआई बहुत लोगों का पसंदीदा पोस्ट है, तो आईटीआई I am hoping कि जो लोग मेरे से personal personalise post preference service लिए थे उन लोगों ने भी फिलअप किया हो, और जिन लोगों ने फिलअप मेरे से नहीं लिया हो उन लोगों ने भी फिलअप किया हो। तो 325 बहुत सारे लोगों को 325 इस साल आ रहा था, 325, लेकिन मार्क्स, फाइनल मार्क्स में कितने, कितने लोगों को 325 आया, that's a major issue to talk about, क्योंकि बहुत सारे मार्क्स घट गया है। 325, 300, 300, 296, 316, 315, 315, 316 के रेंज में ओबीसी में बहुत सारे लोग हैं। तो ये जो कट ऑफ गया हुआ है ये आंसर की का कट ऑफ नहीं है, ये वो जो 2-3 क्वेश्चन का गलत सही उसमें जो डाउट था उसका रिप्रेजेंटेशन करके मार्क्स कम गया हुआ है। मुझे जितना लग रहा है 317 जिन लोगों को आ रहा था गलत क्वेश्चन की वजह से शायद 315 को 303, 308 तक चला गया है, और 320, 330 प्लस को 315 में आ गया है। नाउ TSEBIC का सबसे कम गया हुआ कट ऑफ 303, 284 और 276, 301, 301। तो 276 जिन लोगों ने एसटी में मिला है, 284 जिन लोगों को एससी में मिला है, 302 जिन लोगों यूआर में मिला है, 301 जिसको ओबीसी और ईडब्ल्यूएस में मिला है, सबको TSEBIC से मिल गया है, नौकरी मिल गया। Now comes the most important two posts of this year CGL, जहां पे सबसे ज्यादा वैकेंसी था, जीएसटी इंस्पेक्टर और एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट। नाउ इसमें क्या मजेदार चीज हुआ है, हम लोग लास्ट साल देखे थे कि जीएसटी इंस्पेक्टर क्योंकि वैकेंसी कम था, जीएसटी और डीए का कट ऑफ करीबन एक ही चला गया था। बट मेक श्योर यहाँ पे कि डीए वाज नॉट, ये DA is never a CPT post, but EA is a CPT post. लेकिन सीपीटी पोस्ट के लिए भी दोनों का कट ऑफ सेम गया हुआ यूआर में, 310, 310, 288, 288, 283, 281, 307, 306, 307, 307। मतलब 307, 306 से थ्री जीरो, 310 के अंदर जो भी यूआर, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस है, और 281 से 288 के अंदर जो भी एससी एसटी है, सबको ये दोनों पोस्ट मिल सकता था। लेकिन सब कुछ दोनों का ही कट ऑफ सेम गया है because only of post preference form. बहुत सारे लोग ये पहले रखे थे इसलिए इसका कट ऑफ बढ़ गया है, बहुत सारे लोग ये सेकंड में रखे थे इसलिए इसका कट ऑफ घट गया है। बट मेजॉरिटी मैं ये बोलना चाहता हूँ सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा उन लोगों के लिए जो ईए मिला है। मैं क्यों बता रहा हूँ, सपोजिटली आपको 310 मिला था, आपने पहले जीएसटी रखा था, फिर ईए रखा था, ना आपको जीएसटी मिल गया है। अब जीएसटी 310 कट ऑफ है, 310 ही मिला है, तो आपको गारंटीड आउटसाइड होम मिलेगा, गारंटीड है, आउटसाइड होम तो मिलना ही है। बट यहाँ पे भी अगर हम पकड़ लेते कि 317 आपको मिला है और आपको ईए मिला है, ईए में कहाँ पे मिलेगा, 7 मार्क्स ज़्यादा है फ्रॉम द कट ऑफ, और ज़्यादातर लोग 310 में जीएसटी में जा, जा रहा है, तो ईए में आपको होम पोस्टिंग मिलने का चांसेस बहुत ज़्यादा है if you are coming from eastern region and Chennai, Hyderabad, वो सब रीजन जहाँ पे ईए है। बट आप ये पूछ सकते हो कि सर मेरा 317 है, मुझे जीएसटी इंस्पेक्टर मिला है, क्या मुझे होम में नहीं मिलेगा? जीएसटी इंस्पेक्टर मैं बता देना चाहता हूँ कि बहुत ज़्यादा कट ऑफ कम गया हुआ है इस साल, and you are guys are very very lucky जिन लोगों को जीएसटी इंस्पेक्टर मिला है कि इस साल जीएसटी इंस्पेक्टर तुम लोगों को मिल रहा है, क्योंकि बहुत ज़्यादा वैकेंसी है हैदराबाद, चेन्नई, वडोदरा, ये जगह में अगर आपका होम है और आपको हो सके कि 312 भी मिले आपको जीएसटी मिले तो आपको मिल जाएगा, वरना जितने लोग 310 के आसपास मिले हैं यूआर में, मतलब जो भी आपका कट ऑफ गया है उसमें से अगर 2-3 मार्क्स आसपास मिले हो तुम इन द फाइनल मार्क्स जो अब तक मिला नहीं है, be prepare to go to इधर हैदराबाद, वडोदरा और चेन्नई, क्योंकि जीएसटी में मेजॉरिटी वहीं पे भेजा हुआ जाएगा। That's why that's another big reason why GST का कट ऑफ इतना कम गया हुआ है इन कंपैरिजन टू ईए। और ईए में कट ऑफ हाई क्यों गया है इन कंपैरिजन टू जीएसटी, क्योंकि बहुत सारे लोग ईए प्रेफर किए हैं और ईए में सबसे ज़्यादा चांसेस है जिन लोगों को पकड़ लेता है वो क्यों यूआर किसी का 320 है उसने ईए दिया था, तो ईए में उसको मिल तो गया है लेकिन कट ऑफ 310 है, उसे 320 मिला है, there is a high chance उसको घर में मिल जाएगा। लेकिन in the, uh, scenario of GST, GST का कट ऑफ तीन, 310 गया हुआ है, but we must make sure कि बहुत सारा वैकेंसी है, ईए के कंपैरिजन में डबल ट्रिपल वैकेंसी है, तो मेजॉरिटी ऑफ लोग, हो सकता है 310 आपको मिला है जीएसटी में, 325 को होम पोस्टिंग मिला, वरना majority of the people obviously for obvious reasons will be sent to जहाँ पे बहुत ज़्यादा वैकेंसीज है। अब ज्वाइन करेंगे कि नहीं करेंगे that's entirely depends on you and the candidates, but ज़्यादातर लोग को बाहर भेजा हुआ जाएगा। नाउ फ़ायदा हो गया जिन लोगों को, वो है ये होम पोस्टिंग का, और ऑब्वियसली ये बात बोलने की ज़रूरत नहीं है, सबसे ज़्यादा अभी जो चीज़ ज़रूरी है सबको इस दुनिया में वो है पैसा, और जीएसटी इंस्पेक्टर स्टार्टिंग ग्रेड पे है 85 के ग्रॉस। तो कहीं पे भी रह लो आप देश में, मुंबई में भी चले जाओ, सबसे अमीर जगह इंडिया में, फिर भी 85 K is a lot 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 of money to live for you when you are 23, 24, 25, 26, 27, even 30 years of age. So many many congratulations to all of you who got GST and EA.
मेरे पोर्ट पर्सनलाइज पोस्ट प्रेफरेंस सर्विस जिन लोगों ने लिए थे, पेड जो सर्विस था, उन लोगों में अगर किसी को मिला है तो मुझे ज़रूर इस वीडियो के नीचे कमेंट करना। मेरा जो व्हाट्सएप नंबर था eight six nine seven six zero four zero zero four, वहाँ पे जाके भी मुझे कमेंट करना, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। और अगर पर्सनलाइज गाइडेंस में आपको हेल्प मिला है, ये वीडियो देख रहे हो, तो ज़रूर नेक्स्ट ईयर कैंडिडेट्स के लिए थोड़ा सा एक छोटा करके कैसे मैं आपको गाइड कर पाया हूँ, ये गाइडेंस आपको कितना अच्छा लगा for my post preference service, वो गाइडेंस कैसा लगा आपको, ये चैनल कैसे हेल्प किया आपको, थोड़ा सा कुछ वर्ड्स में या तो कमेंट में लिख दो या तो मेरे व्हाट्सएप में लिख दो। अगर व्हाट्सएप में नहीं जाना चाहते हो, it's very easier nowadays, comment में जाओ और लिख दो कि सर ये वजह से मुझे बहुत हेल्प मिला है। तो this has been a magnificent result in terms of, मैं बुरा चीज़ बाद में बताता हूँ, बट अच्छाई के वजह से मैग्निफिसेंट रिजल्ट, क्योंकि कट ऑफ बहुत कम गया हुआ है। तीन सौ एक में लास्ट साल में लोगों को नौकरी नहीं मिला था एक्सेप्ट पी एस ए, वो भी सी पी टी पोस्ट था, बट इस साल तीन सौ दो में भी और O B C E W S में तीन सौ एक में भी T S C B I C मिल रहा है। It's a commendable effort from the side of Staff Selection Commission. और एक नोटिस भी आ गया है कि रिजल्ट के बाद बहुत जल्द से जल्द छियालीस सौ ग्रेड पे का ज्वाइनिंग करवाना है। तो हो सकता है फरवरी मार्च के अंदर आप लोगों का डीवी डेट्स भी आ जाए, डीवी हो भी जाए, सिर्फ you will be awaited your joining, बाकी सब कुछ हो जाएगा। चौबीस सौ, अट्ठाईस सौ, बयालीस सौ के लिए थोड़ा सा देर हो सकता है because this is a election year, तो थोड़ा थोड़ा डिले हो भी सकता है, बट ज़्यादा डिले नहीं होगा। वी आर एक्सपेक्टिंग कि मार्च तक बयालीस सौ ग्रेड पे तक डीवी आ जाएगा और चौबीस सौ, अट्ठाईस सौ जिनको मिला है थोड़ा सा वेट कर जाओ, आ जाएगा। अब अगर होम पोस्टिंग के बारे में बात करते हैं T S C B I C में, एक होता है generalise rank in a post. Supposedly मेरा मार्क्स है T S C B I C का कट ऑफ गया है तीन सौ तीन, मेरा मार्क्स है तीन सौ दस, मुझे T S C B I C मिला है, ओके वेरी गुड। तो मेरा रैंक कितना है T S C B I C में इन द कंट्री, मेरा रैंक आ गया सत्रह सौ, ओके। मेरा रैंक क्या है, मैं belong from the eastern region, मुझे कोलकाता मिलेगा कि नहीं। मैं दो, दो टैक्टिक्स बताता हूँ फॉर होम पोस्टिंग पर्पसेस। तीन सौ दस मिला है तो मेरा रैंक क्या है, मैं पकड़ लूँ, मेरा रैंक है ईस्टर्न रीजन में तिरेपन, ओके। मेरा वैकेंसी कितना है यूआर में, यूआर में इज फिफ्टी, मुझे बहुत हाई चांसेस है कि यूआर कोलकाता मिल जाएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग टीए नहीं लेने वाले हैं, या तो टीए में काम कर रहे हैं या टीए ज्वाइन नहीं करेगा, या तो इधर उधर के करीबन पाँच सात लोग को हम डिसमिस कर सकते हैं, ठीक है। पचास वैकेंसी है, मेरा रैंक है fifty three, I have high chances for UR. पचास रैंक है मेरे, पचास वैकेंसी है, मेरा रैंक है बीस, I have much higher chances and no questions asked, मुझे होम पोस्टिंग मिलेगा। पचास रैंक है, वैकेंसी है, सॉरी, uh, अगर मेरा रैंक बीस है और पचास वैकेंसीज है तो मुझे होम पोस्टिंग मिलेगा, नो क्वेश्चंस आस्क्ड। लेकिन वैकेंसी 20 है, मुझे रैंक 50 आया हुआ है, then I should be mentally prepared to go outside my home and get and thoroughly check the sheets कहाँ पे उस पोस्ट का ज़्यादातर वैकेंसी है, क्योंकि हो सकता है मुझे सबसे ज़्यादा जहाँ पे वैकेंसी है वहीं पे भेजा जा, जा, जाएगा। कोई भी पोस्ट के लिए this is the thing. GST inspector में आपका ओवरऑल रैंक, ईस्टर्न रीजन में रैंक, ईस्टर्न रीजन में वैकेंसी, वो देख के आप सॉर्ट आउट कर लो। अगर लग रहा है कोलकाता में नहीं मिलेगा तो उड़ीसा, भुवनेश्वर, रांची, झारखंड, ये सब बहुत सारे जगह है। थोड़ा सा कैटेगराइज अभी कर लो कि कौन कौन सी पोस्टिंग, मतलब कौन कौन सी लोकेशन प्रेफरेंस आप दोगे इन द पोस्ट. एंड एक और ट्रिक है जो है, अगर कट ऑफ मार्क्स से आपको ये दोनों पोस्ट को छोड़ के, जीएसटी को छोड़ के और ईए को छोड़ के, अगर कट ऑफ मार्क्स से आपको 10 नंबर मार्क्स ज़्यादा है, you should be very confident कि आपको मिलेगा होम पोस्टिंग। अगर 5 मार्क्स से ज़्यादा है देन इट्स अ रिस्क, और 5 से भी कम है कट ऑफ मार्क्स से तो आपको होम पोस्टिंग नहीं मिलेगा। जीएसटी और ये के लिए मैं बता सकता हूँ, अगर ये में आपको 10 मार्क्स ज़्यादा है देन बहुत अच्छा है आपको होम पोस्टिंग मिलने का चांसेस। बट जीएसटी में अगर आपको 20 या 20 से ज़्यादा मार्क्स ज़्यादा है then you have good chances for home posting. उससे कम है तो आपको होम पोस्टिंग नहीं मिलेगा, क्योंकि 310 तो कट ऑफ गया हुआ है, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो 330 में भी बैठा है, 320 में भी बैठा है, 325 में भी बैठा है, उन लोगों को होम पोस्टिंग मिलेगा। Otherwise if not your home is in Hyderabad, Vadodara, Mumbai, then आपको होम पोस्टिंग मिल जाएगा। बट अगर ये आपका होम नहीं है तो आपको होम पोस्टिंग नहीं मिलेगा। तो मेंटली प्रिपरेशन वैसा रखो। बहुत अच्छा जॉब है जीएसटी का। ऐसा मत हो कि आपको होम पोस्टिंग ना मिलने से आप ज्वाइन नहीं करना, ऐसा गलती कभी मत करना। कोई भी पोस्ट मिले पहले ज्वाइन करो, फिर देखो क्या प्रोज है क्या कॉन्स है, कैसे आप कर सकते हो। अगर नहीं पसंद है तो छोड़ देना, वो सब ठीक है, लेकिन ज्वाइन ज़रूर करना, एक्सपीरियंस मैटर्स। ना ये हो गया बहुत अच्छा चीज़ जो SSC ने किया है रिजल्ट में। आप SSC जो चीज़ बुरा किया है वो है बहुत सारे लोगों का answer key में मार्क्स 320, 315, 325 ऐसा था, लेकिन उन लोगों का लिस्ट में नाम नहीं है। बहुत लोग ये मान लिए हैं, बहुत लोग सोच रहे हैं क्या करेंगे नहीं करेंगे। तो इसका रीज़न मैं तीन दे सकता हूँ क्यों ये हो पाया। नंबर वन है टाइपिंग में अगर ज़्यादा एरर हो गया है, लेकिन एक दो तीन चार पाँच छः दस कैंडिडेट्स तक हो सकता था ये, लेकिन सौ सौ दो सौ तीन सौ कैंडिडेट्स का टाइपिंग फेल नहीं होगा। तो वो पॉइंट मुझे लगता है साइड में रखना चाहिए। नंबर टू हो सकता है किसी के टाइम में अगर फाइनल मार्क्स में जो दो क्वेश्चंस था या तीन क्वेश्चंस था जो डिबेटेबल क्वेश्चंस था उसमें मार्क्स इतना कम हो गया है, जैसे तीन क्वेश्चन में नौ नंबर कम हो जाता है, किसी का 320 मार्क्स है तो हो गया 311, और उसके साथ भी तीन क्वेश्चन के लिए तीन नंबर माइनस हो जाएगा तो 308 में आ गया। लेकिन 308 को भी नौकरी मिलना चाहिए तो क्यों नहीं मिला, ये पॉइंट है। तो 320 के लिए ये वैलिड नहीं है, लेकिन 310 में जो लोग बैठे थे हो सकता है तीन ठो क्वेश्चंस के लिए आप या दो ठो तीन ठो क्वेश्चंस के लिए आपका डिस्क्वालीफाई कर दिया गया है। थर्ड पॉइंट जो मुझे नहीं लगता ये होना चाहिए, लेकिन बहुत सारे क्या होता है किसी का टाइपिंग में मैल फंक्शन कर गया कंप्यूटर, किसी का एग्ज़ाम देते वाइज मैल फंक्शन कर कर गया। अभी तो सब अच्छा अच्छा IT sector companies में होता है तो ये चांसेस ज़्यादा नहीं है, लेकिन हो सकता है मैल फंक्शन कर गया फिर भी ऐसा हुआ। बट इसके वजह से भी 10, 20, 30 कैंडिडेट्स का हो सकता है, 100 का नहीं हो सकता है। नाउ ये क्यों हुआ, कैसे हुआ, सब लोग यही पूछ रहे। तो मैंने जितना सुना है कैंडिडेट से बात करके, एक शायद SSC सोच सकता है रिवाइज रिजल्ट के बारे में। बहुत सारे मुझे पूछ रहे हो कि सर रिवाइज रिजल्ट आ सकता है कि नहीं। जितना मुझे पता है SSC निकालेगा नहीं, क्योंकि SSC का एग्जाम में वैसे ही टर्म्स एंड कंडीशंस रहता है जो whatever decision we take would be final and irrevocable, क्योंकि सुप्रीम अथॉरिटी मैं हूँ, आप नहीं हो, तो आप अगर जो भी चाहो तो ये हम कर नहीं पाएंगे। बट क्या हो सकता है कि अगर रिट पिटीशन फाइल हो जाए दिल्ली हाई कोर्ट में, जैसे मैं सुन पा रहा हूँ कि बहुत सारे स्टूडेंट्स करने वाला है, अगर रिट पिटीशन फाइल हो जाता है तो स्टे लग जा सकता है on the joining, on the DV and on the further processes. बहुत सारे लोग, सिलेक्टेड लोग मुझे पूछ रहे हो कि सर जीएसटी मिला है लेकिन घर पे बोल नहीं पा रहा हूँ, टेंशन हो रहा है, अगर रिवाइज रिजल्ट आ गया तो मुझे पोस्ट नहीं मिला। Now the point is, ये बात सही है, अभी शायद बताने की भी उतना ज़रूरत नहीं है, एक हफ्ता, एक महीना, एक बीस दिन देख लो। बट एक बार अगर SSC से रिजल्ट आ जाए तो इन द हिस्ट्री कभी वो बदला नहीं है, इन द हिस्ट्री कभी वो चेंज नहीं किया, इन द हिस्ट्री कभी रिवाइज भी नहीं किया है। बट ये भी फैक्ट है कि इन द हिस्ट्री में ऐसा टाइप का भी कभी देखने को नहीं मिला है कि फाइनल रिजल्ट में आंसर की से इतना डिफरेंस है। अगर अगर इतना ही डिफरेंस होता तो आंसर की निकालने का क्या ज़रूरत है, डायरेक्ट रिजल्ट दे दो, वो तो किया नहीं है। तो there are many debatable topics right now. मैं यही बोल सकता हूँ कि जिन लोगों को नौकरी मिला हुआ है मैं उन लोगों को कॉन्ग्रेचुलेशंस दे सकता हूँ, हो सकता है वो चेंज नहीं होगा। मैं सिर्फ जिन लोगों को नौकरी नहीं मिला है because of this sad issue, उन लोगों को मैं बता सकता हूँ कि थोड़ा सा होप रखो, हो सकता है नया कुछ होने वाला है। क्योंकि इस साल ये पोस्ट जो है A S O C S S में काफ़ी हाई गया हुआ है कट ऑफ, जीएसटी से भी ज़्यादा, और जिन लोगों को मिला हुआ है नॉर्थ वाले सी एस एस, उन लोगों का अभी चांदी चांदी हो गया, क्योंकि सी एस एस में ना वो ट्रांसफर्स है ना कुछ है, प्रमोशंस अच्छा है, छियालीस सौ ग्रेड पे है। तो फॉर्चुनेट वो लोग हैं जो लोगों को A S O C S S मिल गया तीन सौ पंद्रह सोलह में, ओ बी सी में तीन सौ बीस में, यू आर में, और इल फॉर्चुनेट वो लोग हैं अनफॉर्चुनेट जो लोगों को कोई भी नौकरी नहीं मिला गया इस मार्क्स में। Let's hope for a better future. मुझे लगता है SSC के बिहाफ से कुछ ना कुछ ऑर्डर आना ज़रूरी है, लेट्स होप कि आ जाए। Until then many many congratulations to all those who have been selected. मुझे ज़रूर वो चीज़ बताना कैसे इस चैनल गाइड किया है। And also my heartiest condolences for all those who haven't cleared, but उम्मीद मत छोड़ना, क्योंकि नेक्स्ट साल में बहुत अच्छे से अगर हम प्रिपेयर करेंगे, क्योंकि अभी हम लोग जो देख पा रहा है SSC is all about prelims.
क्योंकि मेंस में ज़्यादा लोगों को छटा नहीं है। Only 8 times have candidates have been called for tier 2, उसमें भी कट ऑफ उतना गया नहीं हुआ है। तो प्रीलिम्स अच्छे से देंगे, 160 यूआर के लिए सोच के देंगे, माइंडसेट कि 160 के ऊपर मिलना है। एक बार प्रीलिम क्रॉस कर जाए तो टायर 2 के लिए प्रिपेयर अच्छे से करेंगे, we can get a very good post this year, next year. But for this year GST inspector guys, all the very best, congratulations. जो भी पोस्ट आप लोगों को मिला है ई एजेंट्स पे, जीएसटी इंस्पेक्टर, एसओ, सीएसएस, सब अच्छा है। नेक्स्ट साल और भी अच्छे से देना अगर अपना मनपसंद का पोस्ट नहीं मिला है। Until then keep following Made for SSC. All the best to all of you guys. This would be the last video for CGL 2023 as of now. अगर कुछ ऑर्डर आए तो मैं ज़रूर बताऊंगा। Until then keep following, keep subscribing. जो इंस्टा, Facebook, टेलीग्रुप है वहाँ पे जाओ, फॉलो करो। अभी लेटेस्ट जो ऑर्डर्स वॉर्डर्स आएगा, जो न्यूज़ व्यूज़ आएगा, मैं शेयर करता रहूँगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना, बुरा लगे तो डिसलाइक कर देना। चैनल को फॉलो करो, सब्सक्राइब करो, मेरे साथ बने रहो। Be a part of the mega made for SSC family. See you in the next video, my guys. Keep following this channel and together we will move forward to a brighter and better and much good future. See you in the next video, my guys. Until then, tata, goodbye. All the very best.